नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. धनतेरस के दिन झाड़ू खरीदा जाता है। मान्यता है कि इस दिन झाड़ू खरीदने से गरीबी भी दूर होती है, साथ ही नई झाड़ू घर का नकारात्मक ऊर्जा को समाप्त करता है और माँ लक्ष्मी घर में वास करती हैं। लेकिन मान्यताओं के मुताबिक धनतेरस के दिन झाड़ू खरीदकर अपने घर में आप जरूर लाइए ताकि पैसों की तंगी दूर हो। लेकिन झाड़ू कैसा खरीदें, ये भी सवाल है, क्योंकि आप कोई भी झाड़ू नहीं खरीद सकते। झाड़ू आप वैसे तो झाड़ू बहुत तरह के होते हैं। एक होते हैं कुसा घास के झाड़ू, जो तंत्र मंत्र क्रियाओं में उपाय किए जाते हैं। दूसरा होता है मोर पंख का झाड़ू, जो देवताओं के बलैया लेने में कार्य होता है और ये झाड़ू से बच्चों के नज़र गुजर दोष भी दूर किए जाते हैं, बच्चों के सर से बलैया लेकर। ये झाड़ू बहुत खास होता है। लेकिन अब आता है फूल झाड़ू की बात। अभी तो घास वाली झाड़ू गायब ही हो चुकी है मार्केट से, अब जगह ले लिया है प्लास्टिक ने। तो भूल कर भी प्लास्टिक का झाड़ू मत लाइएगा। पहली बात, प्लास्टिक की झाड़ू लाना अच्छा नहीं माना जाता धनतेरस के दिन। आप जब भी लीजिए घास वाली झाड़ू लीजिए। दूसरी बात, जब आप घास वाली झाड़ू खरीदे तो लाकर घर में उसकी पूजा भी करनी है और साथ ही अगर आप सीक वाली झाड़ू लेते हैं तो और भी अच्छा है, क्योंकि इन दिनों सीकों वाली झाड़ू और फूल झाड़ी वाली झाड़ू का ज़्यादा महत्व है। प्लास्टिक वाला झाड़ू तो बिल्कुल भी मत लीजिएगा और हमेशा ही घनी झाड़ू देखकर खरीदें। अब ये नहीं कि हल्की फुल्की झाड़ू है आपने ले लिया, ऐसा मत कीजिएगा। जितना ज़्यादा झाड़ू घना होगा उसका सकारात्मक फल उतना ही आपके घर पर पड़ेगा। टूटी फूटी हुई झाड़ू देखकर सीख वगैरह टूटा हुआ ऐसा मत लीजिएगा, ये खंडित झाड़ू होता है। ये नहीं कि सस्ते में मिल गया तो ले लिए, नहीं, खूबसूरत सा देखकर आप लीजिए, आपका घर में धन धान्य से भरा रहेगा। तो ये झाड़ू लाकर अपने घर में आप सबसे पहले तो उस झाड़ू के हैंडल पर सफ़ेद धागा बांधें, फिर थोड़ा सा कुमकुम, अक्षत और दो चार फूलों की पंखुड़ी से झाड़ू की पूजा करें। उसके बाद यहाँ से घर की सफाई शुरू कीजिए। यकीन मानिए ये झाड़ू बहुत ही ज़्यादा आपके जीवन में खुशियाँ बिखेरेगा। तो झाड़ू का पूजा करने के बाद अगर आप इसका यूज करें तो माँ लक्ष्मी की कृपा पूरे साल बरसेगी। तो हमने आपके साथ शेयर किया झाड़ू के प्रकार और कौन सा झाड़ू क्या काम करता है। वैसे मोरपंख के झाड़ू भी आप इस दिन ला सकते हैं देवताओं के निमित्त, ये आपके घर के का बलैया लेगा। और जैसे आप घर में धूप दीप दिखाते हैं उसी तरह दिखाने के बाद हल्का हल्का मोरपंख के झाड़ू से पूरा घर में घुमाएं तो ये भी आपके भी घर का बलैया लेता है और तमाम परेशानियों से आपको बचाए रखता है। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव, धन्यवाद।